डियर स्टूडेंट्स, आज हम B.H.D स्कूल की Online Classes में क्लास ट्वेल्थ बायोलॉजी में आहार नाल के प्रमुख अंग पढ़ रहे थे, जिसमें हमने यकृत की संरचना के बारे में अध्ययन किया था। आज हम यकृत की औतिकी के बारे में अध्ययन करते हैं। पिछले पीरियड में हमने यहाँ तक ओडाई की अवरोधनी कहते हैं, यहाँ तक पढ़ लिया था। आज आता है यकृत का निर्माण यकृत पालियों या पिंडकों द्वारा होता है, जो यकृत की संरचनात्मक व क्रियात्मक इकाई होती है। यकृत पालियों का निर्माण यकृत कोशिकाओं द्वारा होता है। यकृत कोशिका में छोटे-छोटे अवकाश पाए जाते हैं। इन अवकाशों को यकृत की कोटरियाँ कहते हैं। यकृत पाली की भित्ति से एक विशेष कोशिकाओं का समूह जुड़ा होता है, जिसे कुफुर कोशिकाएं कहते हैं, जो महाभक्षाणु का कार्य करती है। ये कोशिकाएं जीवाणु व रक्ताणुओं का विघटन करती है और पीत वर्णकों का निर्माण करती है। अब यकृत की औतिकी के बारे में हम अध्ययन करते हैं। तो सबसे पहले यकृत की औतिकी का की स्तनधारी के यकृत की औतिकी के बारे में हम अध्ययन करेंगे। तो जिसमें ये एक डायग्राम दिखा रखा है, जिसके अंदर ये बीच में केंद्रीय सिरा पाया जाता है, जिसे अंतःपिंडकीय सिरा भी कहते हैं। ये छोटी-छोटी जो कोशिकाएं दिखाई दे रही है, ये यकृत कोशिकाएं या हिपेटिक कोशिकाएं होती है। फिर ये चारों तरफ से जो घेरी हुई संरचना होती है यकृत कोशिकाओं को, ये यकृत जो कोशिकाएं छोटी-छोटी दिखा रखी है, तो इनको चारों ओर से घेरे हुए रहती है। वो एक संयोजी ऊतक से घेरी हुई पाया जाता है, जिसे गिल्सन कैप्सूल कहते हैं। फिर इसके अंदर यकृत कोशिकाओं के बीच-बीच में कुफुर कोशिकाएं पाई जाती है। मध्य का जो अवकाश होता है, ये खाली स्थान जो है वो सिरा पात्र कहलाता है। दो यकृत कोशिकाएं जो ये इस प्रकार से है, तो इनके बीच में बाइल कैनेलिकुलाई पाया जाता है। फिर यहाँ पे हमारे पास में और क्या पाया जाता है, हिपेटिक जो कोशिकाएं जो थी इनके अंदर ये बाइल, बाइल कैनेलिकुलाई जो है, इनके बीच में ये तीन निवाहिका त्रि, त्रिय बोल दो चाहे तरक बोल दो कहते हैं, ये पाया जाता है। तो ध्यान रखना, ये यकृत की औतिकी का डायग्राम है, जिसके अंदर अपने पढ़ा था यकृत कोशिकाओं द्वारा, ये ध्यान रखना यकृत कोशिकाओं द्वारा पीत रस का स्त्रावण होता है, जबकि पित्ताशय में पीत रस का स्टोर किया जाता है, मतलब संग्रह किया जाता है। यकृत जो कोशिकाएं जो है उनके बीच बीच में शिरापात्र पाया जाता है। ये यकृत जो कोशिकाएं आपको दिखा रखी है छोटी छोटी, तो इन्हें तो हिपेटिक कोशिकाएं या यकृत कोशिकाएं कहते हैं। इनके बीच बीच में सिरा, सिरापात्र है, ये दिखा रखा है, सिरापात्र पाया जाता है। सिरापात्र के बीच बीच में कुफुर कोशिकाएं पाई जाती है। ये, ये वाली जो है वो कुफुर कोशिकाएं हैं। ये कुफुर जो कोशिकाएं हैं आरबीसी का विघटन करती है, जिसके द्वारा पीत वर्णकों का निर्माण होता है।
पीत वर्णक है बिलीरुबिन व बिलीवर्डिन। फिर गिल्सन कैप्सूल के किनारों पर निवाहिका त्रिक पाया जाता है। ये गिल्सन जो कैप्सूल है इसके ऊपर ये निवाहिका तंत्रीय या त्रग पाया जाता है, जिसमें तीन प्रकार की है, यकृत निवाहिका सिरा, यकृत धमनी व अंतःपिंडकीय यकृत वाहिनी पाई जाती है। ये डायग्राम है। फिर एक शॉर्ट में है अपने पास में कि ये जो बाइल कैनेलिकुलाई जो है, मतलब यकृत कोशिकाओं के बीच वाला स्थान जो है, ये खुलेगी और ये बाहर निकलकर और किससे जुड़ जाती है, यकृत वाहिनी की शाखाओं से जुड़ जाती है। और जुड़ने के बाद ये कहाँ जाएगी, ये बाहर आ जाती है, इस निवाहिका त्रग से बाहर आ जाती है और सामान्य यकृत वाहिनी से जुड़ती है, जिसके द्वारा पीतरस का स्त्रावण होता है। नेक्स्ट टॉपिक आता है यकृत के कार्य। यकृत पीत रस का स्त्रावण करता है, जो हल्के पीले हरे रंग का क्षारीय द्रव होता है। अब किस ये यकृत के कार्य में भी मानते हैं, और अगर क्वेश्चन अलग से पूछा जाए कि पीतरस के कार्य क्या है, तो यह पीतरस जो है वो पीतरस का स्त्रावण करता है। कौन? यकृत। हल्के पीले हरे रंग का क्षारीय द्रव होता है। पीतरस में पाचक एंजाइम नहीं पाए जाते, ये ध्यान रखना, पाचक एंजाइमों का अभाव होता है। यह वसा का पायसीकरण करता है। पायसीकरण वसा के जटिल अणुओं को सरल अणुओं में बदलना वसा का पायसीकरण कहलाता है। यह भोजन को सड़ने से भी बचाता है। यह उत्सर्जी पदार्थों को यकृत से बाहर निकालने का कार्य करता है। यह विटामिन डी, ई, के का अवशोषण करता है। इसके अलावा भी कई कार्य हैं। अब जैसे पीतरस के बारे में अगर अध्ययन करें हम, तो यह जो है पीतरस, इसका अपने शरीर में डेली स्त्रावण होता है 600 एम एल। इसका प्रकृति जो है क्षारीय प्रकृति का होता है। इसकी पीएच 7.8 से 8.6 के बीच होती है। इसका पीतरस का स्त्रावण किसके द्वारा होता है? लीवर या यकृत के द्वारा होता है। इसका स्टोर या संग्रह पित्ताशय में होता है। पाचक एंजाइम नहीं पाए जाते, हल्के पीले रंग का होता है। अब पीतरस का मतलब जो आरबीसी का विघटन होता है, कुफुर कोशिकाएं जो महाभक्षाणु की तरह कार्य करती है, तो इनके द्वारा पीत वर्णक बनते हैं। तो पीत वर्णक दो प्रकार के होते हैं, एक बिलीरुबिन, एक बिलीवर्डिन। बिलीरुबिन पीले रंग का होता है, बिलीवर्डिन हरे रंग का होता है। फिर पीत वर्णक बनते हैं पित्ताशय के, पीत रस के अंदर पीत वर्णक पाए जाते हैं, और इसके अलावा पीत लवण पाए जाते हैं, सोडियम ग्लाइकोलेट पाया जाता है, सोडियम ट्राइकोलेट पाया जाता है, कोलेस्ट्रॉल पाया जाता है। ये वसा का पायसीकरण करता है, अर्थात वसा के जटिल अणुओं को सरल अणुओं में बदलता है।
अब एक क्वेश्चन है यहाँ पे कि यदि शरीर में पीत रस की मात्रा बढ़ जाए तो क्या होगा? तो क्या आएगा कि यदि शरीर में पीत रस के अंदर कौन से पीत वर्ण कौन कौन से हैं, यह क्वेश्चन ये भी पूछा जाए, यदि शरीर में पीत वर्णकों की मात्रा बढ़ जाए तो क्या प्रभाव पड़ेगा? तो यदि शरीर में पीत वर्णक जैसे बिलीरुबिन बढ़ जाए तो हमें जॉन्डिस या पीलिया रोग होता है। अब एक चीज़ ध्यान रखना, पीत रस जो है वसा का अवशोषण व पायसीकरण भी कर, करता है। अब यदि देखो अपन बात करें कि पित्ताशय को हटा दे तो क्या प्रभाव पड़ेगा? यदि शरीर से पित्ताशय मतलब गोल ब्लेडर को हटा दिया जाए तो क्या प्रभाव पड़ता है? यदि हम पित्ताशय को हटा दें तो वसा का पाचन नहीं हो पाता है। क्यों? अपन ने पढ़ा है कि वसा का पायसीकरण करता है कौन? पित्ताशय। पित्ताशय में पीतरस पाया जाता है तो वसा का पायसीकरण या पाचन प्रभावित होगा। अब एक चीज़ और समझने वाली है कि हमारे पास में पढ़ा था कि अमाशय में एचसीएल पाया जाता है, तो एचसीएल के द्वारा भोजन की प्रकृति जो है वो अम्लीय हो जाती है, लेकिन पित्ताशय में पीतरस पाया जाता है जो क्षारीय प्रकृति का होता है, इसलिए यहाँ पे अम्लीय भोजन क्षार से क्रिया करके और भोजन जो है वो उदासीन प्रकृति का हो जाता है। अब यदि मान लो पीत वाहिनी, मतलब अपने पढ़ा था पित्ताशय से पीत वाहिनी निकलती है, तो पीत वाहिनी यदि क्या हो जाए, ब्लॉक हो जाए, रुक जाए, तो शरीर में पित्ताशय में कोलेस्ट्रॉल या वसा का जमाव हो जाता है, जिसके कारण पथरी रोग होता है।